हेलो एवरीवन, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके चैनल Kusum Family vlog में। तो गुड मॉर्निंग। <laughs> सुबह सुबह ही का टाइम हो रहा है, सात बज रहे हैं। चाय पी लीजिए, बाकी घर साफ अस्त व्यस्त ऐसे ही पड़ा हुआ है। खाना पीने का सुबह का जो नाश्ता है, सुबह का ही रूटीन शेयर करूँगी आप लोगों के साथ में। और नाश्ता वगैरह है सब, अभी वो सब कुछ भी मतलब तैयारी नहीं हुई है। मैं चलो वीडियो शुरू कर लेती हूँ आज, कई बार दोपहर से होती है। और आप सब लोगों ने <clears throat> जो अब तक प्यार दिया है हर वीडियो के ऊपर, उसके लिए thank you so much. इतने अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं ना, बहुत मतलब खुशी मिलती है। और एक दो कमेंट थे, उन्होंने पूछा था, मैं फिर भूल जाती हूँ बताना, सच बताऊँ कि दी आपके सोफ़ा अच्छे लग रहे हैं, हम गाजियाबाद ही रहते हैं, तो आपने कहाँ से ये लिए हैं? तो मैंने ये नवयुग मार्केट से लिए हैं, शॉप से ही सोफ़े, ऑनलाइन नहीं मंगाए हैं। एक ने मुझे चद्दर का पूछा था कि आपने जो बेडशीट ली है, मैं गाजियाबाद से हूँ दीदी, आपने वो किस जगह से ली है? तो वो मैंने घंटा घर के, और जो तुराबनगर से हम घंटा घर के लिए जाते हैं, जहाँ पे पहले सब्जी लगती थी ना, वहीं पे एक शॉप है, उनके कंबल वगैरह बाहर रखे रहते हैं। एक सेकंड में चद्दर, उसका दुकान का नाम बताती हूँ, पेपर लाती हूँ। उनकी दुकान का नाम है इंदू हैंडलूम्स। हैंडलूम्स मतलब शॉप वगैरह, जो कंबल वगैरह सब मिलते हैं, इंदू नाम से दुकान पे मैं काफ़ी टाइम से चादर उनसे ही लेती हूँ। कलर वगैरह नहीं जाते हैं। अगर कोई दिक्कत किसी तरीके की रहती है तो वो बता देते हैं पहले कि ये चादर अगर लोगे तो इसका कलर जाएगा, तो इस वजह से मैं वहीं से ही लेती हूँ। तो ये हो गई आप लोगों की बातें, क्योंकि मैं बहुत बार और वो पूछती हैं दीदी आपने बताया नहीं। और हाँ, एक जो मेरी सब्सक्राइबर हैं उन्होंने मुझे कमेंट करके पूछा है, दीदी जो भाभी का आपने गार्डन दिखाया है वो आपने मतलब क्या बोलते हैं, मिट्टी में क्या डाल के, तो कुछ भी नहीं डाल के कट्टों में वो नहीं लगाती हैं, ऐसा कुछ गोबर की जो खाद होती है वही एकदम बहुत सूखी वाली, उसको और मिट्टी को मिक्स करके कट्टों में भर देती हैं, और ऐसा कुछ नहीं, बाकी के पौधे लगा के। हाँ, बस थोड़ी केयर करती हैं, पानी टाइम से डालना, उनकी थोड़ी निलाई जो होती है, खुदाई जो वो करती रहती हैं, वो सब करती हैं, बाकी मिट्टी में और कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिलाती हैं। और पूछ रही थी वो कि जो बोरे में भरा हुआ है मिट्टी तो वो फटते नहीं है पेड़, जैसे उसकी जड़ें निकलती हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो सीमेंट के कट्टे आते हैं ना, घर बनते हैं उस टाइम पर जो सीमेंट के कट्टे, वही सारे बोरी हैं, वो कट्टे हैं, हमारे यहाँ पर कट्टे ही बोलते हैं, तो वही हैं, कुछ नहीं फटता। एक बार अब जो इन्होंने पेड़ लगाए हैं अगले पेड़ों तक आराम से चलेंगे, बल्कि गमले से ज़्यादा अच्छा पौधा उसमें होता है, गमले में उतना अच्छे नहीं पनप पाता जितना कट्टे में पनपता है। तो ये हो गए आज के आप लोगों के सवालों के जवाब। चलिए, बहुत सारा काम पड़ा हुआ है सुबह सुबह, <clears throat> ज़्यादा बोर नहीं करूँगी, और भी बहुत सारी बातें हैं जो मैं लास्ट में आप लोगों से करूँगी। तो चलिए मिलती हूँ फिर मैं आपको कुछ देर के बाद में।
यहाँ देखिए सुबह का ही टाइम हो रहा है और यहाँ पे मैं कर रही हूँ सेटिंग। तो आप देख रहे हो सोफे वगैरह सब फैले पड़े हैं। तो ईसू ने पढ़ाई करी थी, यहीं पर कंबल वगैरह ये है, पान जेल वाली जो बोतल थी वो, क्योंकि आजकल तो सर्दियाँ हैं, कमर में मेरी में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है ज़्यादा देर बैठने से। तो बस थोड़ी सी कई करी थी, उसके बाद सारा सोफे वगैरह सेट कर लूँगी। अब किसी दिन सोफे कवर भी चेंज मुझे करने हैं क्योंकि दीपावली पर डाले थे। गन्नू पिंकू नहीं है तो ज़्यादा गंदे नहीं हो रहे थे। और बस यहाँ पे मेरा दीवान ये बहुत भारी है क्योंकि घर पे ही बनवाया था, ये खिंचता नहीं है सच बताऊँ। तो इसकी चादरें वगैरह यही सब सेट करके, क्योंकि सुबह को वही रहता है, एक बार घर सेट करके फिर उसके बाद में लगाऊँगी झाड़ू झाड़ू लगाने के बाद डस्टिंग पोछा यही सब। और आजकल बेडों पे तो सबके घरों में यही हाल है, कंबल, रजाई ये सब फैले रहते हैं। तो बस इनकी तय लगा दूँगी, सबकी तय लगा के सबको सेट करके रख दूँगी। <coughs> उसके बाद में फिर अब लगाऊँगी अपने घर में झाड़ू, क्योंकि यही रहता है ना कि सुबह का रूटीन जो हो जाता है, जितना जल्दी है उतना नहीं तो आजकल वैसे भी सर्दियाँ हैं, थोड़ा लेट उठना हो पाता है। और यहाँ देखिए मैंने भिगोई थी मेहंदी, रात को भिगो दी थी मतलब एक दिन पहले शाम को। और उसके बाद सुबह में मैं इसमें मेहंदी लगाने से पहले आंवला, रीठा, सिक्का तीनों का जो पाउडर मैंने एक बार आप लोगों के साथ ऐड भी किया था, तो हमेशा इसलिए दिखाया है मैंने, ऐसा नहीं था ऐड करने के लिए ही मैंने खाली एक बार दिखा दिया, लेकिन ये बहुत अच्छा रहता है। इसको डाल करके मैं मेहंदी लगाऊँगी आज बालों में, क्योंकि दो तीन दिन से मौसम थोड़ा अच्छा हो रहा है, धूप एकदम कैडी वाली निकल रही है और वैसे भी आगे अब तो शादियाँ बहुत आने वाली हैं, जिसकी वजह से फिर रहता है कि भाई थोड़ा मेहंदी वगैरह तो लगानी चाहिए। तो यहाँ मैं लगा लेती हूँ झाड़ू फटाफट। उसके बाद में आ गई हूँ किचन में, यहाँ देखिए लगा ली मैंने मेहंदी, मेहंदी लगाई है मेरे भाभी ने, नाश्ता भी हमारा हो गया है। उसके बाद में यहाँ लगी हूँ मैं किचन की सफ़ाई करने। तो स्लेब पे जैसे रहता है ना भाई पराठे वगैरह सब्जी कुछ भी बनाते हैं तो चिकनाई हो जाती है। सब्जी तो खैर अभी मेरी नहीं बनी है। और यहाँ देखिए अब सब्जी <laughs> बना रही हूँ सारा सेट करके, क्योंकि बड़ा फास्ट कर किया है काम। और सारे यहाँ पे सब्जी बना रही हूँ मैं दोपहर के लिए। आज बना रही हूँ मैं मिक्स वेज। तो यहाँ पे देखिए ये है मशरूम, मशरूम को मैंने अच्छे से कट करके धो लिया था। उसके बाद में इसको थोड़ी देर फ्राई करूँगी। बहुत ज़्यादा देर फ्राई नहीं करना, बहुत ज़्यादा देर फ्राई कर लेते हैं तो थोड़ी सी ये टाइट रह जाती है खाने में। देखा मैंने हल्की सी ही फ्राई की है और उसके बाद में इनको सबको अच्छे से फ्राई करने के बाद निकाल लूँगी। और मशरूम तो मेरी जो एक बार मैंने आपको दिखाया था ना, मशरूम का प्लांट जो दिखाया कि वहाँ पे बीज वगैरह डाला जा रहा है, वहाँ मशरूम अब लगने लगी हैं। तो वहीं से ही भैया के ऑफिस पे ही उनके फ्रेंड वगैरह भैया ने सबने मिलके मशरूम का प्लांट लगाया है, तो वहीं से मशरूम आई थी। तो उसके बाद में और ताज़ी फ्रेश है मशरूम, अच्छी रहती है ना अपने लगाई हुई। तो देखिए उसी तेल में मैंने जीरा डाल दिया और ये डाल दिया प्याज, जिसको मैंने वो करके मिक्सी में थोड़ा सा ज़्यादा ये नहीं किया, बारीक नहीं पीसा, थोड़ा सा दरदरा सा। वहाँ मेरी प्याज भी भुन रही है, इधर मुझे बनानी है धनिया की चटनी। ईसू भी अपना कुछ कुछ लगी हुई है, चटनी बनानी है, तो मैं यहाँ पे धनिया वगैरह काट के जार में चटनी की भी तैयारी कर लूँगी, क्योंकि यही रहता है ना किचन में एक काम के साथ साथ में और दो चार काम अपने निपटा लिए जाएँ तो अच्छा रहेगा। उसके बाद में मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची का टमाटर का पेस्ट डाल दिया और नमक डाल के इसको भुनने के भूनने के लिए छोड़ दिया था मैंने, नमक डालते हुए नहीं दिखाया।
उसके बाद में जितने भी मसाले हैं, जो भी हैं, मैंने आज सारे मसाले डाल दिए हैं, गरम मसाला भी डाला है। कुछ कुछ रह गए जो दिखा नहीं पाई आपको, उसके बाद में डाली है। यहाँ पे देखिए खूब सारी मलाई, क्योंकि मुझे मलाई मिक्स वेज में डाल करके इस तरीके से बड़ी टेस्टी लगती है। यहाँ देखिए अच्छे से डाली है आज तो मैंने पूरा कहते ना <laughs> जी भर के। तो इसको मलाई को अच्छे से मिक्स करने के बाद में थोड़ी देर भुनने के लिए छोड़ दिया और यहाँ पे डाल दी मैंने सारी सब्ज़ियाँ जो भी कट करी थी, गाजर है, शिमला मिर्ची, गोभी है और एक दो छोटे छोटे से आलू भी डाल दिए हैं। मटर नहीं थी मेरे पास, ख़त्म हो रही थी तो वो नहीं डाल पाई हूँ मैं। आपके पास जो भी वेजिटेबल आपको पसंद हो, पत्ता गोभी वगैरह, वो मैं नहीं खाती हूँ कभी अपने घर में पत्ता गोभी। मिक्स करके थोड़ा सा पानी डाला है, उसके बाद में मैंने उसको ढक के रख दिया। यहाँ मेरी चटनी भी बन गई है, देखिए। और सच में मेरे घर में तो वैसे मुझे घर में बारह मास मेरे में चटनी मिलेगी, धनिए की, मरुए के पत्ते की, कभी पुदीने की। तो यहाँ देखिए सब्ज़ी हमारी बन के हो गई है रेडी। ये हल्की हल्की सी जूसी जैसी रहती है ना, हल्की गीली सी, मुझे ऐसी वाली ही सब्ज़ी पसंद है। बहुत ज़्यादा जो सूखी हो जाती है वो वाली मुझे पसंद नहीं है सब्ज़ी। देखिए तो मेहंदी लग गई है बालों में, अभी शैम्पू नहीं किया है, मतलब शैम्पू तो आज नहीं कल करूँगी। और क्योंकि <clears throat> मेहंदी जिस दिन लगाती हूँ उस दिन शैम्पू नहीं करती हूँ। और आज सच में सुबह से मतलब काम तो सारा हो गया, खाना वगैरह मेरा सारा कंप्लीट हो गया था। फिर घर से गीता का फ़ोन आया था, मम्मी मम्मी वगैरह नहीं थी घर पे, बाहर गई हुई थी, तो गीता ने मुझे फ़ोन करके बताया। जब से मेरा दिमाग बहुत ज़्यादा ख़राब भी हो रहा है, क्योंकि मेरे पापा जी की जो बुआ थी वो हमारे बीच नहीं रही हैं, अम्मा ख़त्म हो गई हैं। गीता ने मुझे बताया मम्मी पापा, बड़ी मम्मी, पिताजी सब लोग मतलब वहाँ पे गए हुए हैं, क्योंकि जो मेरे पापा जी की बुआ थी ना, अलीगढ़ से आगे इगलास जगह पड़ती है, इगलास में थी, वहीं ख़त्म हुई है अम्मा। वैसे तो एजड थी, देखिए नाइन्टी फाइव के राउंड में रही होंगी, लेकिन फिर भी दुख तो होता ही है ना, एक इंसान हमारे साथ में मतलब हमारे बीच से इस दुनिया से चला गया। और एक बार जो इंसान चला जाता है, आप लोग सब जानते हैं कि हम चाहे हम भी चले जाएं, कोई भी जन्म ले ले या कुछ भी हो, हमें वो इंसान कभी नहीं मिलता है। तो बहुत ख़राब लग रहा है। गीता ने मुझे फ़ोन करके बताया, दीदी अम्मा ख़त्म हो गई है, मम्मी वगैरह वहाँ गई हैं, अम्मा नहीं रही हमारे बीच। मुझे आज जब से ही मतलब अम्मा की पता चली है ना, आपको सच बताऊँ, वो होता है ना कि, कि मेरे हम ऐसा नहीं था कहने को तो मेरे पापा जी की बुआ थी, लेकिन अम्मा खूब आना जाना हमारा बहुत ज़्यादा एक दूसरे में मतलब पापा जी और उनके बुआ का बहुत प्यार था। हमारे हर उसमें भी आती थी, प्लस वैसे भी जैसे होता है ना कि हम लोग अपने माँ के घर जाके, जैसे अब इस एज में भी रह रही हूँ, अम्मा अपनी उस एज में भी आके रह के जाती थी, क्योंकि सभी मान सम्मान करते थे। मेरे दादाजी थे जो मेरे पापा जी वगैरह थे, छोटे छोटे थे जब ही ख़त्म हो गए थे, तो मेरे पापा जी ताऊ जी हमेशा उन्हें बहुत सम्मान देते थे कि उनके लिए हम ही भाई और भतीजे हैं, क्योंकि मेरे दादाजी अकेले थे।
तो इस वजह से बहुत लगाव था, अम्मा हमेशा आती थी तो वो होता है ना कि हमारे बीच से कोई चला जाए, पूरे दिन वही पिक्चर सामने घूमती रहती है। ऐसे ही आज मेरे साथ में हुआ है, जब से मतलब होश संभाला है, अम्मा आती रहती थी तो ईशू को मैं आज जब से ये सारी बातें बता बता के अम्मा ऐसी, ईशू को भी बहुत वो लगा क्योंकि अम्मा को आते जाते ईशू ने भी देखा है। मेरी पिछले बार दादी ख़त्म हुई थी छः मई को, तब अम्मा यहाँ रह के गई थी हम सबके साथ में। तो वही ईशू भी बोले, बहुत ज़्यादा पूजा करती थी, बहुत ज़्यादा। परिवार उनका भी अच्छा है, तीन बेटे अपने पीछे छोड़ के गई हैं, बहुएँ, पोती, पोते, पड़पोते छोड़ के गई हैं, सोने की सीढ़ी पे गई हैं और सब अच्छा खाता पीता पूरा परिवार है। लेकिन फिर भी एक होता है, सच बताऊँ आज बहुत इतना अंदर से ये हुआ कि एक पीढ़ी जो होती है ना वो ख़त्म हो गई है। मेरी जो दादी जी थी वो चली गई, अब अम्मा चली गई, तो एक जो वो वाली पीढ़ी थी ना वो एक पीढ़ी ख़त्म हो गई है, क्योंकि अब अम्मा जी के बेटे बचे हैं, इधर पापा जी हैं, तो ये तो बुआ का और मामा का एक बुआ और कहते हैं ना मामा फूफी का रिश्ता रह गया है बच्चों में। आज सुबह से ही बहुत ज़्यादा ऐसा ही क्या बताऊँ मन हो रहा है अम्मा के लिए, क्योंकि हमारे बुजुर्ग चले जाते हैं बहुत दुख होता है। अब मेरी दादी भी गई थी ना, बहुत ज़्यादा दुख हुआ था, भले वो भी एक एज की गई थी लेकिन उनके लिए भी बहुत दुख हुआ था। माँ को अभी भी हम सब बहुत याद करते हैं। तो यही था, आज मेरा मन नहीं हो रहा था सुबह से, क्योंकि अम्मा की सच बताऊँ बहुत सभी को याद आ रही थी। मम्मी से अभी मेरी बात नहीं हो पाई है, मम्मी से बात करूँगी क्योंकि वो लोग वहाँ गए हुए हैं ना, तो वहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं कि अभी ऐसा ही चल रहा होगा, तो मम्मी घर आएंगी तो बात करूँगी जब पता चलेगी। वैसे तो एज थी तो बुजुर्ग थी, इसीलिए चलिए कोई बात नहीं, जैसे भी कहते हैं ना भगवान की मर्जी है, बस यही है भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। और एक बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करती थी, एक अच्छी जगह पे जाएं। तो कल मिलूँगी एक अच्छे से और वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।